अरे बहू, कहाँ मर गई?
जिंदा हूँ माँ जी।
अरे ज़िंदा हो तो फिर अभी तक मेरी चाय क्यों नहीं आई? कब से पूजा करके बैठी हूँ?
ला रही हूँ माँ जी। माँ जी तो और हैं, ढंग से पोटी भी नहीं करने दे रही है, अब आधे पे ही जाना पड़ेगा। अब क्या होगा, अब दे ही आती हूँ चाय, बाद में करूँगी पोटी। ढंग से हगने भी नहीं दिया। लो माँ जी अपनी चाय, चाय के साथ भजिया भी लेके आए, खा लो।
अरे बहू, भजिया खिला के मुझे मारेगी क्या? हैं? इतना तेल होता है इसमें। एक तो चाय दस घंटे में लाई, ऊपर से मेरे लिए जहर भी ले आई। इससे अच्छा असली वाला ले आती।
कोई बात नहीं माँ जी, आप चाय पीजिए खाली, हम भजिया ले जाते हैं।
अरे नहीं नहीं बहू, अब तूने इतने प्यार से बनाया ही है तो अब खा ही लेती हूँ। कहाँ बर्बाद होएगा सब? अब तेल लगा है, बेसन लगा है, इतने मसाले लगे हैं, तेरी मेहनत भी तो लगी है। ला ला खा लेती हूँ आज के दिन, कौन सा मर जाऊँगी। ला बहू दे दे।
लो पकड़ो।
अरे देगी माता तभी तो पकड़ूँगी, पकड़ो पकड़ो कर रही हो।
माँ जी खाइए और खा के बताइए कैसी बनी है।
अरे तैयारे लग रहा है मुझे डड़ेंदा तेल से बना दी इसने। हम्म, कैसी महक रही है, दो कौड़ी की भजिया है, छी।
अरे माँ जी क्या हो गया, जुकाम हो गया क्या? सुर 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 कर रही हो?
ए बहू, जुकाम तो नहीं हुआ लेकिन हो जाएगा। भजिया बहुत अच्छी बनाई है तुमने। साला जिसने भी एक भजिया खाने की जगह सूंघ ली ना वो भी बेहोश हो जाएगा, सोच लो।
<laughs> हगने नहीं दिया था, अब खा लो भजिया।
मैं क्या सोच रही हूँ कि अगर मैंने ये भजिया खा ली ना तो कभी चारपाई नहीं छोड़ पाऊँगी, हमेशा के लिए पकड़ लूँगी। पता नहीं ये किस चीज़ से बना के लाई है, कितनी बदबू मार रही है। मैं खाऊँगी तो है नहीं, ना किसी को खाने दूँगी। यही खा ले जाए दोस्त कहीं की।
माँ जी आप भजिया खाइए, हम कपड़े धोने जा रहे हैं।
अरे बेटा वो तो ठीक है कि तुम कपड़े धोने जा रहे हो, एक काम करो ना, ये भजिया भी लिए जाओ, वहीं कपड़े धोते धोते खा लेना। हमारा अभी मन नहीं है खाने का, हम चाय भर पियेंगे।
अरे माँ जी क्या हो गया, इतने प्यार से बना के लाए हैं, खाइए खाइए।
अरे नहीं बेटा मेरा मन नहीं है, तू ले जा भजिया, तू ही खा लेना।
कोई बात नहीं माँ जी, लाइए भजिया मैं ले जाती हूँ।
चलो यहीं पे रख देती हूँ, बाद में मैं ही खा लूँगी। अब कपड़े तो धुल गए, अब मैं सुकून से नहा लूँ, वरना ये बुढ़िया तो बहुत ज़्यादा जान खाए रहती है मेरी। सैया रहते जमुना पार, उनकी लंबी मोटर कार सज धज के बैठी मैं।
अरे ओ बहू, देखो कितना टाइम हो गया, खाना वाना मिलेगा हमको या नहीं? कहाँ सिंगर बनी हो?
इस बुढ़िया को हुआ क्या है? नहाने भी नहीं देती है सुकून से, ना हगने दिया अब ना नहाने देती है, दिन भर जान खाए रहती है मेरा। इस बुढ़िया ने मेरे को परेशान करने का फार्म भर दिया है। इसने पेपर दे दिया तो ये फर्स्ट डिवीजन लेके आएगी।
अरे ओ बहू, सुनाई नहीं दे रहा क्या? इतनी देर से बुला रही हूँ, भूख की वजह से जान निकली जा रही है। खाना वाना बनाई हो या नहीं अभी तक? हो कहाँ तुम?
देख लो मेरी सास को कितना परेशान करती है। आप लोग भी बताइए, आपके यहाँ भी ऐसी सास है क्या? है तो मुझे जरूर बताना, मेरी सास बहुत खराब है। आज मैं नहाऊंगी नहीं, अब मैं रात में ही नहाऊंगी सोने के पहले। आज जाकर के बुढ़िया के पास बैठूंगी, देखती हूँ आज क्या क्या काम करवाती है मेरे से। लो माँ जी, पकड़ो खाना और खा लो।
लाओ दो। अरे बहू, अब तू क्यों बैठ गई? अब जा अपना काम कर, अब धो ले अपने कपड़े, अब मैं खा लूँगी खाना। खाना खा के आराम करूँगी घंटे दो घंटे, तू जाके अपना काम कर।
हाँ, अब तो यही बचा है मेरी जिंदगी में। हगने जाए तब चाय देने आए, नहाने जाए तो आपको खाना देने आए, और कुछ तो रह नहीं गया है। मेरे पास तो अपना कोई काम धाम है नहीं, मेरी तो किसी को कोई फिक्र ही नहीं है। मैं जी रहा हूँ नहीं जी रहा हूँ, क्या है क्या नहीं है। आप बस अपना ही देखो, आपके बेटे का मैं देखूं, आपको देखूं, आपके बेटे का देखूं, बस यही रह गया है।
अरे बहू, कैसे बात कर रही हो? हैं? मतलब खाना मांग दिया तो ऐसे बात करोगी?
अरे माँ जी, खाने की बात नहीं है। अगर आपको हम बता के गए थे कि हम कपड़े धोने जा रहे हैं, आपको इंतजार करना नहीं आया। अगर इतना ही वो था, भूख लगी थी, आप जाकर के खुद ले लेती खाना। खाना तो हम बना कर ही गए थे कपड़े धोने।
ओ तो ये बात है कि मैंने तुमको खाने के लिए बुला दिया तो तुम्हें इतना मतलब वो हो गया। तुम हो किस लिए? बहू किस लिए होती है? अपनी सास की, ससुर की, अपनी पति की सेवा करने के लिए। अरे तुम चाहे कहीं भी हो, हम खाना पीना तो तुम ही दोगी, हैं? अब हम जा जा के ले लेके आएंगे तो तुम्हारा हम क्या करेंगे? आरती उतारेंगे तुम्हारी?
हम बहू हैं तो क्या आप हमको दिन भर काम में ऐसे लगाए रहेंगे? हमारा भी कुछ काम है। आप तो ढंग से बात करते नहीं है और इतना वो कर रहे हैं। हम तो खाना बना के दे ही रहे हैं, कपड़े भी धुलते हैं आपके, हर घर का काम करते हैं, सारा घर का काम तो हम ही करते हैं, आप थोड़ी ना करते हैं। कौन से घर में नौकरानी लगा के रख दी है मेरे लिए, जब हम आपका घर काम नहीं कर रहे हैं।
अरे ओ मैडम, ओ मैडम, ज़्यादा मुंह मत चला, ठीक है? बेटा बहू बेटा बहू करके बात कर रहे हैं तो दिमाग तुम्हारे सातवें आसमान में जा रहे हैं। एक बात याद रखना, हमारे सामने मुंह मत चलाना ज़्यादा, ठीक है? अपन जो काम हुआ करे ना वो काम किया करो, जो बोलेंगे ना वो करना पड़ेगा। आई समझ में? बहू है तो काम नहीं करेंगे, ये नहीं करेंगे, हैं? यही सिखा के भेजा है तुम्हारे माँ बाप ने, बेवकूफ। बहू हो तो बहू बन के रहो, अम्मा बनने की कोशिश मत करो। हाँ एक दिन अम्मा भी बनोगी, परेशान ना हो, सास भी बनोगी बहुत जल्दी। माता रानी करे ये मनोकामना तुम्हारी पूरी हो। जो हुक्म हमसे चलाती हो ना वो अपनी बहू से चलाना।
ओ माँ जी, माँ बाप पे मत जाइए, हम जा रहे हैं अपना सामान पैक करके अपने मायके, आप यहीं रहो अपने बेटे और बे-, बेटी के साथ, हम ना रह रहे यहाँ पे। इतनी बातें तो हम अपने माँ बाप की भी नहीं सुनते हैं, आपकी क्यों सुनेंगे?
हाँ हाँ ठीक है, नहीं सुननी है तो फ़ोन लगाओ अपनी माँ को या अपने भाई को और चली जाओ, कोई बात नहीं है। जैसे हम पहले काम करते थे अभी भी कर लेंगे। बहू बेटियाँ काम के लिए ही होती हैं और काम में ही वो अच्छी लगती हैं करती हुई। बेवकूफ़ कहेंगी, बकवास कर रही है, जाना है मायके तो जाओ, इधर से किसको सुना रही हो?
चलो कोई बात नहीं है, अब आपकी भी इजाजत मिल गई, अब हम चले जाएंगे अपने मायके और हम जा रहे हैं, अपने बेटे को भी बोल दीजिएगा।
अरे किसी को कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है, और फिर हम क्यों बोलेंगे? वो कौन लगता है तुम्हारा? हुँ? अरे तुम तो अपने मन की मालिक हो ना, तो जाओ
हद है, देखो तो माँ जी कैसे बात कर रही है।
जाओ, इधर उधर मुंह क्या घुमा रही हो, जाओ अपने कमरे में।